एपिसोड 187 The Kidnapping आरम की एबात सुनकर अनन्या बहुत परेशान होगे थी उसे बिल्कुर भी विश्वास नहीं था कि आरम उसके साथ ऐसी बात करेगा वो उससे कह दिये आरम तुम ये क्या कह रहे हो इससा नहीं हो सकता भले ही मैं अपने पिता से कभी मिली ना हूँ लेकिन मुझे उनके उपर इतना भरोसा तो है हरम समझ जाता है कि उसने गलत बात कही वो तुरंट अनन्या से माफी मांगता है यार मुझे माफ करना अनन्या मैंने कुछ जादा ही बूल दिया हरम उससे समझाते हुए कहती मुझे कोई फरक नहीं पड़ता कि वो मुझे क्या चाहती जब तक कि वो मेरे पिता के बारे में बता सकती मैं उनसे मिलूंगी हरम समझ जाता है कि अनन्या किसी की बात पर नहीं रुकेगी वो बोलता है ठीक है तुम पहले वहाँ चली जाओ मैं तुमें बाद में वहाँ से ही बिकर लूँगा अनन्या उससे बताती हामें तुरंट काम के बाद वहाँ के लिए निकलती इसके बाद आरम ने फोन रख दिया अनन्या को इस बात की भी खुशे थी कि आरम आखिरकार उसके पास आगया था अब अनन्या आरम से बिलकुल भी जुदा नहीं रह सकती थी उसे हर पल उसका साथ चाहिए था एक तरफ अनन्या बहुत खुश थी दूसरे तरफ तान्या अपनी चाल के लिए अगला कदम चल रही थी वो एक बार में जाती है और वहाँ पर बैट कर किसी का इंतिसार कर रही होती है उसके सामने एक भारी भरकम आदमी आता है साफ साफ उसके बौडी से देख कर लग रहा था कि उसका कनेक्शन अंडर वोल्ड से वो आदमी कोई और नहीं बलकि आधरश था जिससे पहले तानिया ने बात की थी तानिया उसकी तरफ एक फोटो खिसका थी फोटो देखकर आज़श बोलता है तानिया जी ये तो अनन्या ही है न ये वही है जिसकी शादी आरम बत्रा से हुई थी ने उसमें काफी सुना था इसके बारे में तानिया उसको बोलती है, बिल्कुल सही, ये वही लड़की है, फिर तुम चिंता मत करो, अब इसका आरम के साथ कुछ लेना देना नहीं है, उन दोनों का तलाक हो गया है आदर्श को ये बात सुनकर बड़ी हिरानी होती, खुछ दिनों पहले ही उसने इन दोनों के साथ में आने की खबर सुनी थी, और अब उनका तलाक भी हो गया उसे भी यही लगा कि बड़े लोगों के हाँ तो ये सब बाते होती ही रहती तानिया उसका हैरानी भरा चेहरा देखकर समझ जाती है कि शायद उसको ये बाते कुछ अटपटी सी लग रहे, वो आदर्श को समझा थी अब उनका तलाक तो होना ही था, उस अननिया ने बत्रा परिवार के सबसे बड़े मुख्या आरम के दादाजी से जूट बोला था ये बात जानकर उने बहुत गुस्ता आ गया और उनकी तबित खराब हो गए, हारम ने गुस्ते में अननिया को तलाक दे दिया अब वो अननिया के बारे में कुछ नहीं सोचता तानिया चाहती थी कि आदरश को पूरा सच पता ना चले उसने जान बूच कर अपने हिसाब से चीज़ें बदल कर आदरश को बताई थी मुझा आदी थी कि आदर्श की मदद से अनन्या हमेशा के लिए उसके जिंदगी से दूर हो जाए ये सुनकर आदर्श को भी तसल्ली होती उसे पहले लग रहा था कि कहीं अनन्या के खिलाफ कुछ करने से वो आरम को तो गुसा ना कर देगा पर जैसी खबरे उसने अकपार में सुनी थी ताइना ने भी वैसा ही कुछ उसके सामने तस्वीर बनाई थी आदर्श तरन ताइना से पूछता है तानिया जी आप मुझसे चाहती क्या है तानिया बड़े गंभी रूप में उसे बता दी मैं बस उसे एक सबक सिखाना चाहती उसने आरम का इस्तिमाल करके मेरी बेज़ती किये हब उसे अपने किये के लिए पच्चताना तो पड़े गए मैं उसको इतनी आसानी से नहीं छोड़ूँगी एक के बाद एक मैं अपने बदले उससे लूँगी तुम बस ये याद रखना कि तुमारा ये बार सिर्फ मेरी वज़े से चल रहा है अकर तुम ने मेरा बदला लेने में मेरी मदद नहीं की तुमारे बार पर भी अगली बार कुछ आफ़ आ सकती पुलिस अगर अगली बार तुम्हारे पास आई तब मैं उस केस में कुछ नहीं कर सकती तानिया ने अपनी प्रॉब्लम के साथ साथ आदर्श को धंकी भी दे दे दी ये सुनकर ही आदर्श थोड़ा घबरा गया उसने तुरन तानिया से कहा अरे तानिया जी आप कैसी बाते करें मुख्य मंत्री की बेटी को हम थोड़े ही ना नरास कर सकते भला आपकी मदद करने से कौन इंकार कर सकता है आप जितना ना करें इस लड़की ने जितना आपको तकलीफ पहुँचाई है उससे दुगनी तकलीफ हम इससे पहुचाएंगे ये सुनकर ही तानिया के चेहरे पर मुस्कान आ गए उसने कहा तो क्यों ना अनन्या की बरबादी आज रात से ही शुरू हो जाए जितना मुझे पता है आरंब अभी शहर के बाहर है ये मौका तुम्हारे लिए सबसे सही पड़ेगा आदरश को लग रहा था कि कहीं तानिया अनन्या को मरवाना तो नहीं चाहती इसलिए वो घबराते हुए कहता है तानिया जी मैं बस आपसे ये कहना चाहता था कि मैंने लोगों को जहन से मारना छोड़ दिया मैं सिर्फ इसको गंभीर रूप से चोट पहुचा सकता हूँ तानिया ने भी तुरंट उसको बोला मैं भी नहीं चाहती कि तुम इसको जान से मारतो मैं बस यहीं चाहती हूँ कि तुम इसकी इस्ज़त लूट लो एक बार वो बरबाद हो जाएगी तो आरम उससे खुद पर खुद नफरत करने लगेगा वो उसके लाइक नहीं बचेगी ये सुनकर आदर समझ गया कि तानिया क्या चाहती थी वो बोलता है ठीक है मैं अपने कुछ आदमी विजवा कर ये काम करवा दूँगा तानिया जी आप चंता मत करें बहुती जल्द आपको खुशकबरी सुनने को मिलेगी दूसरी ओर अननिया रक्षा के साथ दिनर करने के लिए तयार हो जाते उसे रक्षा की बातों पर भरोसा नहीं था उसे अभी तक शक्त था कि रक्षा ज़रूर कुछ ने कुछ छुपा रही है वो रोड पर टैक्सी का इंतजार कर रही थी इस वक्त काफी रात हो गई थी अननिया को काफी देर से कोई टैक्सी नहीं मिल रही थी अननिया ने सोचा कि उसे थोड़ा आगे चलकर टैक्सी मिल जाएगी वो एक शॉटकट रास्ते से गुजरने लगी तब ही एक वैन अननिया का पीछा करने लगती है वैन में मौजूद एक आदमी बोलता है बॉस ये तो देखने में बहुत अच्छी है बड़ी भूली भाली और मासूम लड़की लग रही है अब पता जला कि आरम बत्रा जैसे खतरनाक आदमी को इसने कैसे अपनी तरफ आकरशित कर लिया वही दूसरा आदमी बोलता है मैंने तो सुना है कि इसे हर दिन अपने आफिस छोड़ने के लिए और फिर वापस घर पर छोड़ने के लिए गाड़ी आती थी भर लगता है तलाक के बाद आरम ने भी गाड़ी भजवाना बंद कर दिया अदर्श वैन के पीछे से सारी बाते सुन रहा था उसने बीच में कहा उसकी तरफ गाड़ी ले लो उससे जल्दी से उठाकर करनाप कर लो हमारे पास जादा वक नहीं है अनन्या धीरे धीरे गली से गुजर रही थी उसे उमीद थी कि इस रास्ते के बाद वो टैक्सी स्टैंड तक पहुँच जाएगी और फिर वो रक्षा से जल्दी मिल सकेगी उससे नहीं पता था कि रास्ता उसकी जिंदगी का सबसे बुरा रास्ता निकलेगा अनन्या के दिमाग में इस वक सिर्फ और सिर्फ उसके पिता का खयाल था इसी की वज़े से उसने और कुछ भी सोचना वाजिब नहीं समझा एकदम से इसमें देखा कि पीछे से एक वैन आई और उसमें से एक आदमी ने बड़ी बुरी तरह से अनन्या को अंदर कीच लिया अचानक से वो वैन गायब हो गए वहां मौजूद कुछ लोगों ने ये बात देख ली थी सबको हैरानी हुई कि अचानक से ऐसा कैसे हो गया एक आदमी ने तुरंट पुलीस को फोन मिलाया और कहा सर हीरानगर के पास किसी औरत को किर्णाप कर लिया गया वो गाड़ी अभी रास्ते में ही जा रही है अनन्या गाड़ी के अंदर अपने हाथ पैर मार रही थी वो हर कोशिश कर रही थी ताकि वो इन बदमाशों से बच सके उन लोगों ने उसके मूँ पर कपड़ा बांदिया था ताकि उसके चीखने की आवाज बाहर न निकले अनन्या ने इन सारे लोगों का खतरनाक चहरा देगा उनका चहरा देखकर वो डर गए उसे कभी नहीं सोचा था कि उसके साथ ऐसा कुछ हो जाएगा नन्या का दिमाग बड़ी तेजी से चलने लगा उसे समझने या रहा था कि आखिर ये चारों लोग कौन है उसे इस से पहले आज तक इन लोगों को देखा ही नहीं था उसके मन में खयाल आया कि चिसी ने उन लोगों को भेजा होगा अगर ऐसा है तो ऐसी हरकत कौन कर सकता है बड़ी देर बाद उसकी जबान पर सिर्फ एक नाम आया तान्या वही एक ऐसी थी जो अनन्या के साथ ऐसी हरकत कर सकती थी अनन्या उपर उठने की कोशुश करती है कि तब ही आदर इश उसको नीचे दबाते हुए उसके कान में कहता है हनन्या तुमें ज्यादा हाथपट चलाने की जरूरत नहीं है तुम अच्छे से बनी रहोगी तो तुम्हारे साथ कम बुरा करेंगे हमें जानवर बनने पर मजबूर मत करो हनन्या उसकी बातों से डरने वाली नहीं थी वो बिलकुल भी इन लोगों पर भरोसा नहीं कर सकती थी वो बार बार अपने हाथ पर चला रही थी ताकि वो यहां से निकल सके वो इनके सामने हार नहीं मान सकती थी उसने और तीजी से चीखने की कोशश की वो इन लोगों से लड़ना चाहती थी ये देखकर एक आदमी को गुस्सा आगया और उसने का अरे पागल लड़की, समझ नहीं आ रहा हम क्या कह रहे हैं तो जो चुप रहने के लिए बोला था ना, तो इतना फड़फडा क्यों रही है तो ऐसे नहीं मानेगी, मैं जानता हूँ तो कौन सी भाशा से हमारी बात सुनेगी ये बोलते ही वो आदमी बड़े जोरों से अनन्या को एक तमाचा मारता है अनन्या के गाल लाल हो जाते, उस आदमी के हाथों के निशान उसके गाल पर छप जाते उसे लगा कि एक थपड से इस लड़की को कुछ नहीं होगा, उसने फिर उसको थपड मारा खादश ने उसका हाथ रोका और उससे का, तो बार बार मार ना बन करो अगर तुम इसको ऐसे ही मारते रहोगे तो इसके साथ मस्ती घैस से करोगे ये सुनते ही अनन्या घबरा गए, उसे समझने आ रहा था कि आखिर इस आदमी के ये बोलने का मतलब क्या था ये लोग उसके साथ आखिर करना क्या चाते थे, ये वो उसके साथ जबरदस्ती करना चाह रहे थे वो तुरंट गाड़ी की तरवासी की तरफ बड़ी, आदर्श ने तुरंट उसका हाथ पकड़ लिया और उसे वापस खीच लिया उसने बोला, बड़ी तीकी है तू, तेरे हाथ पेर बहुत चलते, तेरे साथ में इन लोगों को भी बहुत मसाएगा अरन्या की आँखों में साफ साफ गुस्सा नजर आ रहा था, वो हर पल उन से लड़ रही थी और कोशिश कर रही थी कि वो इन लोगों के चंगल से बाहर निकल पाए अरन्या बड़ी जोरों से आरम का नाम पुकार दिया, उसकी जुबान में भले ही कपड़ा लगा हो, लेकिन उसके मूँ से आरम का नाम साफ साफ सुनाई दे रहा था अरम तुझे बचाने के लिए नहीं आने वाला, वो तो अब तुम्हारी कोई फिकर नहीं करता, उसे तुम्हारी कोई परवा नहीं, तुम तो अब मेरे लिए काम करोगी, मुझे पैसे खमा के दोगी हनन्या डरने लगी, वो समझ गई थी कि सानवी की दिमाग में कुछ और ही चल रहा है, वो फिर से अपने हाथ पैर चलाने लगी, उसकी ऐसी हरकते देखकर आहदर्श हसने लगता है, उससे बोलता है, तुम्हें सोच रही होगी ना कि भला, तुम्हें ऐसा कौन सा गलत काम किया जिसकी वज़े से तुम्हें ये सजा मिल रही है, तुम्हें इसके लिए अपनी किसमत को कोसो, तुम्हें अन लोगों को कभी भी तकलीफ नहीं पहुचानी चाहिए थी, जो तुम्हारी हैसित से बड़े हो, क्योंकि अगर तुमने उनको तकलीफ पहुचाई, तो आज़े शे शेख